आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा तिथि को हिंदू धर्म के प्रथम गुरु कृष्ण द्वैपायन महर्षि वेद व्यास जी का जन्म हुआ था। इस दिन को गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। धर्म शास्त्रों में गुरु पूर्णिमा की तिथि भाग्योदय की तिथि भी मानी जाती है। मान्यता है कि इस दिन अगर सच्चे मन से अपने गुरु की पूजा की जाए तो केवल गुरु नहीं बल्कि ईश्वर की भी कृपा मिलती है। अगर आपके जीवन में किसी तरह का कष्ट हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद होने वाली है।
साल 2024 में गुरु पूर्णिमा का पर्व 21 जुलाई 2024 दिन रविवार को मनाया जाएगा। पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ हो रहा है 20 जुलाई 2024 को शाम को पाँच बज के उनसठ मिनट पर और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति होगी 21 जुलाई 2024 को दोपहर तीन बज के छियालीस मिनट पे।
अगर आपके ऑफिस में तरक्की ना हो रही हो, व्यवसाय मंद पड़ गया हो, तो ऐसी स्थिति में आप किसी जरूरतमंद को यथाशक्ति पीले अनाज जैसे चने की दाल, बेसन, पीला वस्त्र, पीली मिठाई या फिर गुड़ का दान कर सकते हैं। गुरु पूर्णिमा के दिन पीले वस्त्र जरूर पहनने चाहिए और पीले वस्त्र पहनकर ही पूजा करना चाहिए। इससे आपका भाग्य तेज होगा और आपको कार्यों में सफलता मिलेगी। जिन विद्यार्थियों की पढ़ाई में कोई ना कोई बाधा समस्या आती रहती है, सफलता नहीं मिलती है, उन्हें गुरु पूर्णिमा के दिन गीता का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आप गीता का पूरा पाठ नहीं कर सकते तो कम से कम एक अध्याय का पाठ तो करना ही चाहिए और भगवान श्री कृष्ण की विधिवत पूजा अर्चना करके गाय माता की सेवा भी करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन में आने वाली सारी परेशानियां दूर हो सकती हैं। अगर किसी जातक की कुंडली में गुरु दोष हो तो उसे गुरु पूर्णिमा के दिन बृहस्पति मंत्र ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः का जप करना चाहिए। यथाशक्ति इस मंत्र का श्रद्धा अनुसार जप करें। मान्यता है कि इसके जप से गुरु दोष दूर होता है। साथ ही गुरु पूर्णिमा के दिन पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाने और उसकी परिक्रमा करने से ग्रह देशों से भी छुटकारा मिलता है। गुरु पूर्णिमा पर पूजा के दौरान पीले रंग के फूलों का इस्तेमाल जरूर करें। साथ ही प्रसाद भी पीली चीज का चढ़ाएं। इससे आपकी गुरु की कृपा आप पर जरूर बरसेगी। जिन लोगों के घर में धन नहीं टिकता, धन समृद्धि की कमी है, उन्हें आज शुभ मुहूर्त में चांदी का बर्तन अपने घर की जमीन में दबाकर रख देना चाहिए।
इससे माँ लक्ष्मी का घर में वास होता है। गुरु पूर्णिमा के दिन धन लक्ष्मी और ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए आपको सुबह जल में हल्दी मिलाकर मुख्य द्वार की सफाई करनी है। घर की साफ सफाई के साथ ही प्रयास करें कि इस दिन मुंह से कोई अपशब्द ना निकले। घी का दीप जलाकर भगवान विष्णु की पूजा करें और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। गुरु पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा करवाने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद के साथ देवी लक्ष्मी की भी कृपा मिलती है। साथ ही एक और विशेष उपाय जरूर करें। हमारे जीवन में हमारा प्रथम गुरु हमारे माता-पिता, हमारे जन्मदाता होते हैं, इसलिए संतान को सबसे पहले संसार का ज्ञान वही कराते हैं। इसलिए गुरु पूर्णिमा के दिन माता-पिता को एक स्थान पर बैठाकर उनकी प्रदक्षिणा यानी परिक्रमा अवश्य करें, उनके चरण स्पर्श करें, उनका आशीर्वाद लेना ना भूलें। जो भी इस प्रकार माता-पिता के प्रति आदर और श्रद्धा भाव रखते हैं, भगवान विष्णु की उन पर सदैव कृपा होती है और ऐसे व्यक्ति माता-पिता के आशीर्वाद से न सिर्फ इस जगत में बल्कि परलोक में भी अपने लिए उत्तम स्थान बना लेते हैं। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्ण।